फ्रेंड्स, आज की वीडियो में हम बात करेंगे एक इंडियन ऑथर Ponjikkara Rafi की एक शॉर्ट स्टोरी के बारे में, जिसका नाम है The Gold Watch, या अगर हम हिंदी में कहें तो सोने की घड़ी। और इस स्टोरी में ये जो गोल्ड वॉच है इसका एक बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंस है। फ्रेंड्स, ये जो स्टोरी है ये एक साइकोलॉजी को बताती है कि किस तरह एक गरीब मजदूर, एक poor labourer जो है वो गलत रास्ते पर आ जाता है, उसे गलत काम करने पड़ते हैं। वो एक चोर नहीं है लेकिन उसे चोरी करनी पड़ रही है अपना पेट पालने के लिए, अपने परिवार का पेट पालने के लिए। गरीबी किस तरह से लोगों की जो डायरेक्शन है वो बदल देती है, उन्हें गलत रास्ते पर ला देती है, इस बारे में इस स्टोरी में बताया गया है। साथ ही यहाँ पर ये जो गोल्ड वॉच है ये एक तरह से हम कह सकते हैं उसकी गरीबी को दूर करने का एक ऑप्शन है और इसलिए इस गोल्ड वॉच की यहाँ इस स्टोरी में बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंस है। हम आगे जब इस स्टोरी को पढ़ेंगे तो इसे और भी बेहतर तरीके से समझेंगे। फ्रेंड्स, इस स्टोरी के राइटर का नाम है Ponjikkara Rafi, जिनका रियल नेम था जोसेफ रफाइल। उनका जन्म हुआ था 12 अप्रैल 1924 में और उनकी डेथ हुई थी 6 सितंबर 1992 में। साथ ही उन्हें Kerala Sahitya Akademi award for miscellaneous works भी दिया गया था। उनकी फेमस वर्क्स में स्वर्गाधूतानम, ओरा प्रो नोबिस, कलियुगम ये सभी शामिल हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, अब आगे बढ़ते हैं और स्टोरी को समझने की कोशिश करते हैं। फ्रेंड्स, ये जो स्टोरी है ये एक गरीब मजदूर, एक poor labourer की स्टोरी है और इस मजदूर का नाम है संकू। ये संकू जो है एक फैक्ट्री में काम करता है, एक फैक्ट्री में लेबरर का काम करता है और इसे ज़्यादा कुछ आता नहीं है, एक unskilled लेबर है, तो इसलिए इसकी जो सैलरी है वो बहुत कम है। इतनी कम है कि इसकी सैलरी से इसका घर का जो खर्च है वो सही तरीके से नहीं चल पा रहा। इस पर बहुत सारा लोन है और ये जो लोन इसे चुकाना पड़ रहा है उसके लिए इसकी सैलरी कम पड़ रही है। साथ ही इसकी एक फैमिली भी है, इसकी एक वाइफ है और दो बच्चे हैं और इसे पता चलता है कि एक और एक तीसरा बच्चा भी इनकी ज़िंदगी में जल्दी ही आने वाला है। यानी जो परिवार है वो बढ़ता जा रहा है, लेकिन जो इनकम है, जो सैलरी है वो तो वहीं की वहीं है, बहुत ही कम है और इनसे इनका गुजारा हो नहीं पा रहा। तो अब यहाँ पर संकू को ये बात बार-बार खटक रही है कि वो कैसे अपने परिवार का ख्याल रखेगा, कैसे उस आने वाले बच्चे की ज़रूरतों का ख्याल रखेगा और इन सभी चीज़ों को सोचकर वो बहुत ज़्यादा परेशान रहता है। उसे किसी भी तरीके से पैसों का प्रबंध करना है, उसे पैसे चाहिए ताकि वो सारे अपने काम निपटा सके, जो लोन है उन्हें चुका सके।
और इस तरह की बातों को सोच सोच कर उसकी जो रात की नींद है वो उड़ चुकी है। बहुत ज़्यादा परेशान रहता है ये संकू। अब यहाँ आगे हमें बताया गया है कि जिस फैक्ट्री में संकू काम करता था, उस फैक्ट्री में एक इंजीनियर भी काम करता था। और ये जो इंजीनियर था, वो एक Gold Watch पहना करता था अपने हाथ पर। ये वही Gold Watch है जिसके ऊपर इस स्टोरी का टाइटल रखा गया है। ये जो इंजीनियर की Gold Watch थी, बहुत ही महंगी थी, हमेशा ये इंजीनियर उसे पहना करता था। लेकिन इस इंजीनियर की एक आदत थी, एक हैबिट थी कि जब भी लंच का टाइम होता था, यानी दोपहर के खाने का टाइम होता था तो वो अपनी इस वॉच को खोल कर टेबल पर रख दिया करता था। ये टेबल जो थी, ये खिड़की के पास रखी हुई थी और वो खिड़की हमेशा आधी खुली रहती थी। तो उसी टेबल पर ये इंजीनियर अपनी वॉच को, अपनी घड़ी को रख दिया करता था और खाना खाने फैक्ट्री के बाहर चला जाता था। साथ ही फैक्ट्री में बाकी जितने भी वर्कर्स थे, वो भी लंच के समय फैक्ट्री से बाहर जाकर लंच किया करते थे। इसलिए इस घड़ी का चोरी होने का, इस तरह की बातों के बारे में इंजीनियर को कभी ख्याल भी नहीं आया होगा। अब ये जो संकू है, इसकी नज़र काफ़ी समय से इस घड़ी पर थी। वो जानता था कि ये घड़ी बहुत कीमती है और सोचता था कि अगर वो इस घड़ी को चुरा ले और चुरा कर इसे बेच दे तो इसे काफ़ी पैसे मिलेंगे। इतने पैसे कि इसकी जितनी भी प्रॉब्लम्स हैं वो लगभग सॉल्व हो जाएंगी। ये अपने घर भी कुछ पैसे ले जा पाएगा और अपना लोन भी चुका देगा। लेकिन यहाँ एक और बात है जो संकू के मन में आती है और वो ये है कि संकू कोई चोर नहीं है। वो अपनी मेहनत से पैसे कमाता है, उसने कभी चोरी नहीं की है, तो उस इसलिए उसे ये काम करने में डर लग रहा है। लेकिन अपनी परेशानियों से तंग आकर संकू ने डिसाइड किया कि वो ये घड़ी चुराएगा। तो इस तरह एक दिन दोपहर के एक बजे और सभी लोग लंच करने के लिए फैक्ट्री से बाहर चले गए। संकू ने देखा कि इंजीनियर ने दोबारा से अपनी घड़ी खोली, उस टेबल पर रखी जो खिड़की के पास थी, और ये इंजीनियर भी वहाँ से चला गया। जब सभी लोग वहाँ से चले गए तो संकू जो था वो चुपके से उस खिड़की के पास आया और उसने हाथ बढ़ाकर वो घड़ी उठा ली। संकू को ऐसा करने में बहुत डर लग रहा था क्योंकि उसने पहले कभी भी चोरी नहीं की थी, लेकिन अपनी परेशानियों के बारे में सोच सोच कर उसने थोड़ी हिम्मत दिखाई और वो घड़ी अपने पॉकेट में डाल ली। लेकिन जब वो ऐसा कर रहा था तो उसे लगा कि शायद उसके बगल में कोई इंसान खड़ा था और उसने, उस इंसान ने संकू को घड़ी चुराते हुए देख ली।
अब शंकु के मन में ये बात आया कि ज़रूर ही वो जो इंसान होगा वो भाग कर गार्ड्स के पास गया होगा, उन्हें ये बताने के लिए कि शंकु ने घड़ी चुराई है। और फिर शंकु सोचने लगा कि जितने भी वर्कर्स हैं उन्हें जब ये पता चलेगा तो वो शंकु से नफ़रत करने लगेंगे, उसका मजाक उड़ाया जाएगा, उसे बिरादरी से निकाल दिया जाएगा और सब उसे चोर कहेंगे। इस तरह की बातें सोचकर शंकु के मन में जो डर था वो और भी ज़्यादा बढ़ गया और जो उसने हिम्मत थोड़ी देर पहले दिखाई थी वो हिम्मत भी टूट गई। उसने डर के मारे वो घड़ी वापस से अपनी पॉकेट से निकाली और उस टेबल पर रख दी और वो वहाँ से चला गया। और इस तरह से एक उसके मन में जो सुकून था वो वापस से लौट आया कि ठीक है, अब कम से कम वो गरीब रहा तो रहा, लेकिन कोई उसे चोर तो नहीं कहेगा। और फ्रेंड्स, यहाँ पर ये स्टोरी ख़त्म होती है। स्टोरी बेसिकली यही बताती है कि जो गरीबी होती है, जो पॉवर्टी होती है, वो लोगों से क्या कुछ करवाती है। वो भले ही बुरे इंसान नहीं होते, लेकिन गरीबी के कारण, अपनी पेट की भूख के कारण उन्हें गलत रास्तों पर आना पड़ता है। तो फ्रेंड्स, ये थी The Gold Watch. अगर आपको वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ लाइक, कमेंट और शेयर करें।